Hello everyone, Assalamu alaikum. This is my first video on this channel, so you have to like, subscribe and share it to your friends. And now today we are going to Azad College. So let's see, this is the entrance of Azad College. यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आज़ाद कॉलेज का ये एंट्रेंस है और ये ये बिल्डिंग है जहाँ पर आप इंटर होते हो तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से व्यूज़ दिखाई देगा। यहाँ पर से आप कॉलेज में इंटर भी हो सकते हो, एग्ज़िट भी हो सकते हो। ये एक बीएड डिपार्टमेंट की बिल्डिंग है और ये केमिस्ट्री डिपार्टमेंट है। सो यहाँ पर आप हम इंटर हो रहे हैं बीएड डिपार्टमेंट में। अभी हम मराठवाड़ा कॉलेज ऑफ एजुकेशन के बीएड और एमएड डिपार्टमेंट के फर्स्ट फ्लोर पर हैं, जहां से हम देखेंगे कि हमको पूरा कैंपस क्लियरली नज़र आ रहा है। यहाँ से बहुत ही ब्यूटीफुल कैंपस है और सामने फार्मेसी डिपार्टमेंट और हमको वहाँ पर दिखाई देगा जूनियर डिपार्टमेंट, यानी यहाँ पर जो इलेवन ट्वेल्थ की क्लासेस होती है। सो ये बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह ब्यूटीफुल सीनरी है। यहाँ से हम थोड़ा सा अगर आगे जाते हैं तो आपको वहाँ पर एक खूबसूरत सा गार्डन नज़र आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह इसको बहुत ही अच्छे से मेंटेन करके रखा हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल गार्डन है। उसके बाद जब हम थोड़ा सा जब आगे आते हैं तो हम देखेंगे यहाँ फार्मेसी का ये बैक साइड्स का हिस्सा है और इसी के फ्रंट में आप देख सकते हो यहाँ पर एक सेमिनार हॉल है जहाँ पर और ज़ेरॉक्स की शॉप भी है वहाँ पर इनसाइड ऑफ द कॉलेज। और यहाँ सेमिनार हॉल में सेमिनार्स होते हैं। थोड़ा सा अगर हम आगे जाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जो है एक एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर आपको जो है इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के एडमिशन करवाने हैं तो आप ये एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में आकर यहाँ पर विज़िट कर सकते हो। यहाँ पर एक लाइब्रेरी है ऊपर साइड, प्लस नीचे कैंटीन है। इन टोटल पूरे कैंपस में दो जो है कैंटीन है। बॉयज़ की कैंटीन उधर बड़ी अलग है, गर्ल्स की अलग है। यहाँ पर जो है एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग के बैक साइड अगर हम देखते हैं तो वहाँ पर जो है जूनियर कॉलेज की लेक्चर्स होते हैं। और यहाँ पर उसके फ्रंट में आपको एक बहुत ही शेडो वाला जो एक ट्री दिखाई देगा उस, और वहीं पर सामने आपको जो है एक डिपार्टमेंट नज़र आ रहा है जो कि पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के लिए है। अगर किसी को एमए, एमएससी और एमकॉम के अगर जो है एडमिशन करवाने हो तो हम वहाँ पर जो है विज़िट कर सकते हैं। तो ये है हमारा हायर लर्निंग, यानी कि पूरे आज़ाद कॉलेज का सबसे ब्यूटीफुल डिपार्टमेंट, बहुत ही खूबसूरत डिपार्टमेंट और बहुत ही अच्छा स्टाफ है यहाँ पर। ऑफिस के लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पर जो है आपको जो भी हमारी पीजी की डिग्री अगर आपको लेनी है तो आप यहाँ पर विज़िट कर सकते हो। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छी जो है क्लासरूम्स है। तो ये है हमारी higher learning research centre. Plus जो है उसके फ्रंट में आपको जो है एक छतरी, जिसको हम छतरी बोलते हैं, वो दिखाई देगी और उसी के नीचे एक लाइब्रेरी है। और यहाँ पर देखिए ये एक वे है जाने का, प्लस उसी बिल्डिंग के सामने आप देख सकते हो यहाँ से जो है हम सामने जो है हमको क्लियरली जो है पूरा हमको कैंपस नज़र आता है। कॉलेज से एग्ज़िट करने का रास्ता ये एक है, जहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये सामने जो है ये एक गार्डन की तरह बना हुआ है, जहाँ पर हम जो है अपना अगर कुछ वर्क है तो यहाँ पे इनसाइड बैठकर जो है वहाँ पर कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर ये एक होम है जो कि प्रिंसिपल का होम है। प्लस सामने फ्रंट में जो है हम देख सकते हैं यहाँ पर एक पॉलीटेक्निक का डिपार्टमेंट है और उसी के सामने अगर आप यहाँ पर देखते हो तो आपको जो है एक बहुत ही खूबसूरत सा डोर वॉल नज़र आएगी, जहाँ पर हम इनसाइड जो है यहाँ पर Dr.Rafiq Zakaria sir और ज़करिया मैम की जो है मज़ार बनी हुई है। तो ये भी काफ़ी सब बहुत ही खूबसूरत है और इनसाइड जाने की किसी को उतनी ज़्यादा परमिशन नहीं होती है, इसलिए वो हमेशा जो है क्लोज़ होता है। और हम यहाँ से एग्ज़िट कर रहे हैं, जहाँ पर आपको सामने एक बिल्डिंग नज़र आ रही है, जहाँ पर जो है लेक्चर्स होते हैं बीएससी वालों के। और इसी तरह हमारा जो है आज का ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। इसके साथ साथ जो है बहुत सारी और भी चीज़ें हैं, जैसे कि बोटानिकल गार्डन है वहाँ पर, बहुत ही खूबसूरत बोटानिकल गार्डन भी है वहाँ पर, जिसकी वीडियो हमने ऑलरेडी बना के रखी हुई है, तो उसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हो। Thank you so much.